मैं हूँ ओम और आज मैं कंपैरिजन करने वाला हूँ एक प्रीमियम हैचबैक और एक कॉम्पैक्ट एसयूवी के बीच में, जो कि अपनी वेन्यू है और प्रीमियम हैचबैक अपनी ग्लांजा है। ये सेकंड बेस वेरिएंट है एस और ये है third base variant S optional. क्या फीचर चेंजेस मिल जाते हैं आपको दो लाख रुपए एक्स्ट्रा देने पे? वैसे कंपैरिजन कोई भी नहीं बनता है भाई, क्योंकि ये एक प्रीमियम हैचबैक अलग सेगमेंट हो जाता है, ये एक अलग सेगमेंट हो जाता है। पर लेकिन अगर आप दो लाख रुपए की बात करते हैं, दो लाख रुपए अगर आप इस पर एक्स्ट्रा दे रहे हैं तो इंजन की बात कहीं ना कहीं आएगी भाई। इसमें भी 1200 सीसी का इंजन मिल रहा है और इसमें भी हमें 1200 सीसी का इंजन ही मिलता है। तो दो लाख रुपए के फीचर चेंजेस में आपको क्या चीज़ मिल रही है वो मैं आपको आज की इस Video में बताता हूँ। फ्रंट से अगर हम देखते हैं हेडलैम्प्स की तरफ तो इसमें हमें एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल जाते हैं और इसमें हमें प्रोजेक्टर हेलोजन हेडलैम्प मिल रहे हैं। पर ये सेकंड बेस वेरिएंट है, ये इस चीज़ का आप याद रखना, और दो लाख रुपए एक्स्ट्रा भी दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको डी आर एल्स नहीं मिलेंगे, इस गाड़ी में आपको डी आर एल्स देखने को मिल जाएंगे। और फ्रंट से अगर आप देखते हैं तो ये जो है ना ग्लांजा थोड़ी चौड़ी लगेगी भाई, ऑन पेपर तो ये ज़्यादा चौड़ी है, पर लेकिन अगर सामने से आप देखेंगे ना तो ये ज़्यादा वाइड फील आएगी, ज़्यादा चौड़ी लगेगी और ये उसके कंपैरिजन में कम लगेगी। बीच में अगर आप ग्रिल देख रहे हैं तो इसमें काफ़ी वाइड सी ग्रिल मिल जाती है, बड़ी सी ग्रिल मिलती है। वहीं अगर ग्रिल की इसकी बात करूं तो काफ़ी छोटी सी ग्रिल मिलती है, जिसमें बीच में हमें क्रोम का ही एक लाइनिंग देखने को मिलती है और नीचे की तरफ हमें बम्पर कुछ इस तरीके का मिलता है। अगर यहाँ पे देखें तो स्किड प्लेट मिल जाती है हमें साथ में। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो कोई भी फॉग लैम्प का ऑप्शन हमें इसमें नहीं मिलता है, और पर लेकिन इसके अगर टॉप वेरिएंट में आप जाते हैं इससे ऊपर तो यहाँ पे आपको फॉग लैम्प का ऑप्शन भी मिल जाएगा। मैं साइड प्रोफाइल से गाड़ियों को दिखाऊं तो आप साइड प्रोफाइल से भी देख सकते हैं, हाइट उसकी अलग ही आपको देखने को मिल जाएगी। वो एक मिड साइज एसयूवी है तो उसकी हाइट भी ज़्यादा होनी है भाई। और यहाँ पे अगर देखते हैं ओ आर बी एम की तरफ तो इसमें आपको अंदर से फोल्डेबल ओ आर बी एम देखने को मिलेंगे, पर लेकिन आपको वेन्यू में हाथ से फोल्ड करने पड़ेंगे। इंडिकेटर आपको दोनों को यहाँ पे मिल, दोनों गाड़ियों में यहाँ पे मिल जाएगा, किसी का भी फेंडर पे नहीं है। बाकी अगर मैं इसके टायर्स की बात करूँ तो यहाँ पे हमें one eighty five, sixty five R fifteen, fifteen inch के टायर्स मिल रहे हैं। उस गाड़ी में भी हमें 15 इंच के टायर मिल जाते हैं, बस प्रोफाइल का चेंजेस है, 185 मिलता है इसमें हमें, और उस गाड़ी में हमें 195 की प्रोफाइल मिलती है। अगर पीछे से रेयर लुक की बात करूं तो एक बार रेयर लुक देख सकते हैं आप, ऐसा कुछ भाई दोनों का रेयर लुक आता है। पीछे से भी देखेंगे ना तो भाई ये कुछ ज़्यादा चौड़ी लगेगी। एक बार मैं और थोड़ा सा जगह बना लेता हूँ। पीछे से भी ना ये गाड़ी देखने में थोड़ी ज़्यादा चौड़ी लगेगी भाई, और ये गाड़ी कहीं ना कहीं थोड़ी सी दबी लगेगी इसके आगे। बाकी आप पीछे से देख सकते हैं दोनों में हमें एलईडी सेटअप मिल रहा है टेल लैंप्स में। इसमें भी हमें एलईडी मिल जाती है जो कि यहाँ से लेके पूरा कंटिन्यू एंड तक जलता है, और इसमें हमें इतना कुछ जो इसका टेल लैंप है वो हमें एलईडी में जलने को मिलेगा। अगर फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करूं तो 37 लीटर्स का हमें इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है, और वहीं अगर इसकी बात करूं तो 45 लीटर्स का इसमें हमें मिल जाता है। अगर इन दोनों गाड़ियों की चाबी की बात मैं करूं डिफरेंस की, तो चाबी आप देख सकते हैं दोनों अगर अलग अलग कंपनी है तो भाई चाबी तो ऑब्वियस सी बात है अलग अलग आपको मिलनी है।
Hyundai की चाबी कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है आपको। वहीं अगर आप टोयोटा की ग्लांजा की चाबी देखते हैं तो इस टाइप की आपको चाबी देखने को मिलने वाली है। ऑन पेपर में चेंजेस क्यों बोल रहा हूँ? अगर मैं इनके डायमेंशंस की बात करूँ तो भाई इस गाड़ी में हमें उनचालीस सौ नब्बे यानी कि तीन हज़ार नौ सौ नब्बे एम एम की हमें इसमें लेंथ मिलती है। वहीं अगर इसकी बात करूँ तो उनचालीस सौ पंचानवे एम एम की लेंथ हमें इसमें मिल रही है। अगर मैं इनके हाइट की बात करूँ तो इसमें हमें सोलह सौ सत्रह एम एम की हाइट मिल जाती है। वहीं इसमें हमें पंद्रह सौ एम एम की हाइट मिलती है। अगर विड्थ की बात करूँ तो इस गाड़ी में हमें सत्रह सौ पैंतालीस एम एम की विड्थ मिलती है। वहीं इसकी अगर मैं बात करूँ तो सत्रह सौ सत्तर एम एम की विड्थ हमें इसमें मिल जाती है। पच्चीस एम एम का फिर भी फ़र्क है भाई विड्थ का, फिर भी जो है ना सामने से देखने में यही ज़्यादा आपको चौड़ी लगेगी। इंटीरियर से मैं गाड़ियों के बारे में बात करता हूँ तो सीट की अगर मैं बात करूँ तो भाई इस गाड़ी में आप हाइट एडजस्टमेंट का फीचर नहीं मिलेगा, वहीं आपको उस गाड़ी में हाइट एडजस्टमेंट का फीचर मिल जाएगा। इस गाड़ी के स्टीयरिंग व्हील की मैं बात करूँ तो इसमें हमें फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील मिलता है। वहीं पे अगर आप हुंडई में देखेंगे तो आपको राउंड शेप का स्टीयरिंग व्हील मिलेगा। प्लस हुंडई के स्टीयरिंग में आपको राइट साइड भी मीटर के कंट्रोल्स देखने को मिल जाएँगे। बट लेकिन अगर ग्लांजा में बात करते हैं मीटर कंट्रोल्स की तो यहाँ पे आपको इसके स्टॉक देखने को मिलेंगे। दूसरा चेंज अगर आप गियर लीवर की तरफ़ देखेंगे तो इसके सेकंड बेस में आपको टॉप वेरिएंट वाला लगभग गियर लीवर देखने को मिलता है। वहीं अगर वेन्यू की मैं बात करता हूँ तो वहाँ पे आपको बेस वेरिएंट वाला ही गियर लीवर देखने को मिलेगा। चार्जिंग पोर्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो ग्लांजा में आपको एक यूएसबी पोर्ट मिलता है यहाँ पे और दूसरी तरफ़ एक आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। अगर मैं वेन्यू की बात करूँ तो उसमें हमें एक यूएसबी पोर्ट मिलता है, एक 12 वोल्ट का सॉकेट मिलता है और एक टाइप सी का पोर्ट भी आपको एक्स्ट्रा मिल जाता है। अगर इस तरफ़ देखते हैं आप ग्लांजा में तो यहाँ पे आपको ये फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स देखने को मिलते हैं। अगर वहीं वेन्यू की बात करूँ, उसमें आपको फिक्स्ड ग्रैब हैंडल्स देखने को मिलेंगे। यहाँ अगर ऊपर की तरफ़ लैम्प की बात करूँ तो इस गाड़ी में ग्लांजा में आपको तीन लैम्प देखने को मिलते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप, तीन लैम्प मिलते हैं। अगर वहीं मैं वेन्यू की बात करता हूँ तो वेन्यू में सिर्फ़ एक लैंप आपको देखने को मिलता है। के लेफ़्ट साइड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी स्पेस नहीं मिलता है। अगर वेन्यू में देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक एक्स्ट्रा स्पेस देखने को मिलता है, जिसमें आप कुछ भी चीज़ छोटा मोटा कोई भी आपका मोबाइल वगैरह कैरी कर सकते हैं। ग्लांजा में अगर आप एबीसी पेडल्स की तरफ़ देखते हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी डेड पेडल का ऑप्शन नहीं मिलता है। वहीं अगर मैं वेन्यू की बात करता हूँ तो वेन्यू में आपको डेड पेडल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। वेन्यू में हमें एक्स्ट्रा आर्म रेस्ट का ऑप्शन मिल जाता है। वहीं अगर ग्लांजा की बात करता हूँ तो ग्लांजा में आपको आर्म रेस्ट नहीं मिलता है। वेन्यू में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको ट्विटर्स का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें ट्विटर्स मिल जाते हैं और वहीं अगर ग्लांजा की बात करता हूँ तो वहाँ पे आपको सिर्फ़ चार स्पीकर्स का सेटअप मिलेगा, उसमें आपको कोई भी ट्विटर्स का ऑप्शन नहीं मिलेगा। वेन्यू की अगर आप रियर सीट पे बैठते हैं तो यहाँ पे आपको एसी वेंट देखने को एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। वहीं पे आपको ग्लांजा में कोई भी रियर एसी वेंट नहीं मिलने वाले हैं। नीचे की तरफ़ अगर देखते हैं तो यहाँ पे आपको दो टाइप सी पोर्ट्स मिल जाते हैं वेन्यू के अंदर। अगर बूट स्पेस की बात करूँ ना भाई तो ये एक एसयूवी है, अलग सेगमेंट है, आप जानते ही हैं, और ये एक प्रीमियम हैचबैक है। तो इसमें हमें साढ़े तीन सौ लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, वहीं इसमें हमें 318 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है। पार्सल ट्रे आपको दोनों में देखने को मिल जाएँगी, वेन्यू में भी आपको पार्सल ट्रे मिल जाती है और ग्लांजा के एस वेरिएंट में भी आपको पार्सल ट्रे देखने को मिलती है। इन पे अगर मैं एक और चेंज की बात करूँ तो यहाँ पे आपको इसका हाई माउंट स्टॉप लैंप गाड़ी के अंदर देखने को मिल जाता है, यानी कि बूट स्पेस के गेट के अंदर। और अगर इस तरफ ग्लांजा की बात करें तो ये गेट के बाहर देखने को मिलता है, कुछ इस तरह। इतना बड़ा मेजर चेंज तो भाई आप सभी जानते हैं, यहाँ पे आपको हुंडई का लोगो मिलेगा, वेन्यू लिखा मिलेगा, और यहाँ पे आपको टोयोटा का लोगो मिलेगा और ग्लांजा लिखा हुआ मिल जाएगा। अगर रेयर के विंडशील्ड की मैं बात करूँ तो इसमें भी हमें डिफॉगर मिल जाता है और इसमें भी हमें डिफॉगर मिलेगा। और अगर ऊपर की तरफ देखते हैं तो इस गाड़ी में हमें शार्कफिन एंटीना मिल जाता है, और वहीं पे अगर इसमें देखते हैं तो नॉर्मल एंटीना हमें देखने को मिलेगा। और अगर मैं रूफ की तरफ देखूँ तो इसमें हमें रूफ रेल्स मिल जाती हैं। ये एक एसयूवी है तो आपको रूफ रेल्स मिलनी है। और इस तरफ अगर आप प्रीमियम हैचबैक की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आपको कोई भी रूफ रेल्स वगैरह नहीं मिलती हैं। दोनों गाड़ियों के इंजन की मैं बात करूँ तो दोनों में भाई 1200 सीसी का इंजन मिल रहा है। इनकी प्लेसमेंट और आप एक बार देख लेना, इसका और खोल देते हैं। हाँ, 1200 सीसी की इस इंजन को देख के और उस इंजन को देख के क्या फ़र्क आपको देखने को मिलता है तो वो मैं आज आपको दिखाता हूँ। अब सबसे पहले इंजन कवर की मैं बात कर लेता हूँ तो इस गाड़ी में आपको इंसुलेशन के लिए यहाँ पे कवर देखने को मिल जाता है। अगर वेन्यू की बात करूँ तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, सीधे आपको इंजन की आवाज़ आएगी। अगर इंजन की प्लेसमेंट देखते हैं तो ये देख रहे हैं आप ग्लांजा का है, कुछ इस तरीके से सेटअप किया हुआ है। और वहीं अगर मैं वेन्यू की बात करूँ तो ये काफ़ी छोटा लगता है भाई, बहुत छोटा इंजन देखने को हमें मिलता है। उसके कंपैरिजन में ना काफ़ी छोटा इंजन देखने को लगता है ये। और भाई कोई मेजर चेंजेस हमें मिलते ही नहीं है। अगर इस गाड़ी के मैं इंजन की बात करूँ तो ये भी हमें 89 bhp प्रोड्यूस करके देता है, वहीं ये भी हमें 89 bhp प्रोड्यूस करता है, जो कि 113 एनएम टॉर्क दोनों में हमें मिलता है। इसमें शायद 114 एनएम मिल जाता है, पर उसमें आपको 113 एनएम का टॉर्क मिलता है। तो यही कुछ चेंजेस थे भाई, यही कुछ फीचर चेंजेस थे और कुछ फ़र्क था। ये एक कॉम्पैक्ट एसयूवी है और वहीं वो एक प्रीमियम हैचबैक है, जो दो लाख रुपए का डिफरेंस है ना, वो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। आप अब आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा कि आपको एक प्रीमियम हैचबैक ले लेनी चाहिए नौ लाख रुपए में या फिर दो लाख रुपए एक्स्ट्रा दे के एक एसयूवी लेनी चाहिए। आपका अपना अपना ओपिनियन होता है भाई, किसी को ये पसंद आएगी तो किसी को वो पसंद आएगी। कोई पैसे की फिगर्स में अगर देखेगा तो प्रैक्टिकल है भाई, वही गाड़ी लो। दो लाख रुपए एक्स्ट्रा इन्वेस्ट करके कोई मतलब नहीं है भाई, इसमें परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी आपको, काफ़ी लैग फील होगा। मैं चला रहा हूँ भाई पर्सनली, मेरे पास है ये गाड़ी, तो काफ़ी लैग मिलेगा भाई उसके मुकाबले, इसलिए बेटर है दो लाख रुपए अपने बचाओ और ग्लांजा की तरफ जाओ, ग्लांजा ले लो। बाकी जब आपके पास पैसा होगा तो आप बड़ी वाली एसयूवी ले ही लेना भाई, बिग डैडी पड़ी है फिर तो आप बीस पच्चीस लाख रुपए पचास लाख रुपए इन्वेस्ट कर ही दोगे।